हेलो गाइस, नमस्कार। मैं BHAVESH GAJPAL पुनः आपके साथ छत्तीसगढ़ में खनिज संसाधन का mcq लेकर आया हूं मैं आज। इसमें हम छत्तीसगढ़ के खनिज संसाधनों का mcq पढ़ने वाले हैं। ये mcq का PART-1 है जो कि खनिज संसाधन से है, जिसमें मैं आज मुख्य रूप से कोयला से संबंधित कोयला खनिज के mcq, जिसमें 15 महत्वपूर्ण क्वेश्चन रहेंगे। कितने रहेंगे? 15 महत्वपूर्ण कोयला से संबंधित अभी तक जो cgpsc और cgvyapam के पुराने प्रश्नों पे, पुराने पेपर पे आए हुए क्वेश्चन पूरे सम्मिलित किया हूँ। आज 27 मई की लाइव टेस्ट क्लास है ये। जो बाद में देख रहे हैं वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, और जो लाइव देख रहे हैं, जो प्रीमियर 6 बजे लाइव आकर इसका आंसर दे रहे हैं, वो लाइव चैट बॉक्स में आकर इसका आंसर दें। ठीक है, फिर से रिपीट कर रहा हूँ, लाइव चैट बॉक्स में आकर ही आंसर दें। वीडियो के नीचे लाइव चैट लिखा होगा तो लाइव चैट क्लिक करेंगे तो लाइव चैट में लाइव चलते रहेगा और उसमें आंसर आप देख सकते हैं। लेकिन जो बाद में वीडियो देख रहे हैं वो कमेंट बॉक्स में आकर जरूर इसका आंसर जरूर दें। ठीक है, 15 महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कमेंट बॉक्स में आप जरूर कमेंट करें। जो बाद में वीडियो देख रहे हैं, जो प्रीमियर या लाइव खत्म होने के बाद वीडियो देख रहे हैं, वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। चलिए आगे बढ़ते हैं। साथ ही यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें। वीडियोस को लाइक करेंगे तो आपको यूट्यूब उसको आपके वॉल पे सजेस्ट करेगा, नहीं तो वीडियो बैक होता जाएगा। जितने भी मैं डालूंगा वो वीडियो सजेस्ट करते जाएगा आपको यूट्यूब। ठीक है, साथ ही आप बेल आइकन को प्रेस करें, नोटिफिकेशन मिलेगा जैसे ही ये डालता हूँ। ठीक है, लिंक अब बार बार मैं शेयर नहीं कर सकता, ज़्यादा शेयर करने से वो, अ, लैप्स होता है ना, तो लिंक शेयर करते नहीं बनता। ज़्यादा अच्छा है आप स्वयं आकर इस पर जुड़ें। यूट्यूब चैनल खोलें, या तो मेरा नाम लिखकर सर्च करें BHAVESH GAJPAL, तो भी आपको मेरा यूट्यूब चैनल मिल जाएगा, या तो पूरा नाम लिखें Lakshya with bhavesh gajpal। Telegram channel से जुड़े, बाद में इसका पीडीएफ कुछ दिनों बाद, क्योंकि अभी चलेगा 2-4 दिन लाइव देखेंगे, बाद में इसका पीडीएफ भी मैं प्रोवाइड करूंगा टेलीग्राम चैनल में कुछ 10-15 दिनों बाद। लेकिन जो अभी देख रहे हैं वो अंत तक वीडियो में बने रहे। 15 ही क्वेश्चन है, थोड़ा देर समय ले रहा हूँ ताकि लोग लाइव जुड़ते रहें, है ना। थोड़ा सा 2-3 मिनट समय ले रहा हूँ ताकि लोग इसमें लाइव जुड़ें, जुड़ेंगे तो आगे बढ़ेंगे हम लोग। कोशिश करूंगा मैं लाइव चैट बॉक्स में आपका रिप्लाई देते रहूं। छत्तीसगढ़ में खनिज संसाधन पढ़ने वाले हैं, कोयले का महत्वपूर्ण खनिज, cgpsc cgvyapam के 15 प्रश्न। बाद में देखने वाले कमेंट बॉक्स में, और अभी देखने वाले लाइव देखने वाले 6 बजे की लाइव क्लास वाले लाइव चैट को क्लिक करें और उसे देखें। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले पहले क्वेश्चन की ओर आज का, देश में संपूर्ण लौह अयस्क संग्रह का निम्नलिखित में से कौन सा भाग इस राज्य में है? ठीक है, तो कौन सा भाग इस राज्य में उपलब्ध है ये बताना है आपको। ए एक तिहाई, बी एक चौथाई, सी पांचवा भाग, डी छठा भाग। cgvyapam 2015 R I revenue inspector के पेपर पे आया हुआ क्वेश्चन ये। जल्दी से लाइव चैट बॉक्स में आंसर देंगे। खाली आपको नंबर लिखना है, पहले का ए, पहले का दो या दूसरे का दो या दूसरे का तीसरे का ए बी, ऐसा ही लिखना है, आपको नाम लिखने की आवश्यकता नहीं है। ये सभी आए हुए क्वेश्चन हैं और सभी के जो सोर्स है वो अमेंडेड आंसर से ही लिए गए हैं, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो संपूर्ण लौह अयस्क संग्रह का यहाँ पर जो है, है ना, पांचवा भाग मुख्य रूप से कोयले का है। इसमें लो-, लोहे का एक दो क्वेश्चन ही इंक्लूड किया हूँ। पहला क्वेश्चन लोहे का है। तो पांचवा भाग है ना, लौह अयस्क संग्रह का निम्नलिखित में से कौन सा भाग इस राज्य में है? तो पांचवा भाग इस राज्य में है। मुख्य रूप से कोयले के ही क्वेश्चन है, आगे पूरे चौदह क्वेश्चन, एक दो क्वेश्चन को छोड़ के पूरे क्वेश्चन कोयले के रहेंगे, है ना। तो ये पांचवा भाग लोहे का है, ठीक है। तो पांचवा भाग का संग्रह छत्तीसगढ़ राज्य में है। चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन की ओर। गेवरा, दीपका, कुसमुंडा के लिए आ, किस लिए जाने जाते हैं, है ना। कौन सा खदान है? गेवरा, दीपका एवं कुसमुंडा किस लिए जाने जाते हैं? ए बॉक्साइट का खदान है, बी सोना खदान है, सी कोयला खदान है, लौह अयस्क का खदान है, है ना। cgvyapam 2015 L O I labour inspector के पेपर पे आया हुआ है क्वेश्चन है ये 2015 पे। तो जल्दी से आंसर देंगे इसका, बहुत ही सरल क्वेश्चन है। लाइव चैट बॉक्स में लगातार फटाफट कमेंट करते रहें। जी हाँ, इसका आंसर होगा सी, कोयला खदान के लिए। गेवरा, कुसमुंडा और दीपका जो माइंस हैं वो कोरबा क्षेत्र के हैं, जो कि कोयला के लिए प्रसिद्ध हैं। क्वेश्चन नंबर तीन की ओर आगे बढ़ते हैं। इस राज्य में सबसे अधिक किस खनिज का उत्पादन होता है? ठीक है, उत्पादन पूछ रहा है। ए लोहे का, बी कोयले का, सी बॉक्साइट का, डी डोलोमाइट का। cgvyapam ई केमिस्ट 2016 के पेपर पे आया हुआ क्वेश्चन है ये। तो एक बात आपको बता देता हूं, अगर आप मेरा वीडियो नहीं देखें खनिज संसाधन का, जो कि आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 से रिलेटेड है, उसमें से बहुत सारे क्वेश्चन इसमें आए हुए हैं, है ना। तो आप जाकर जरूर वीडियो देखें। वो पार्ट फोर है, इकोनॉमिक सर्वे का पार्ट फोर खनिज संसाधन जो सबसे ज़्यादा देखा गया मेरा वीडियो है, उसको आप जरूर जाकर देखें। उसमें पूरे मानक सोर्स से मैं आंकड़े आपको बता दिया हूँ। तो इसका आंसर आएगा कोयला। कोयले का भंडारण हमारे यहाँ सर्वाधिक है, बाईस दशमलव तीन तीन परसेंट के आसपास लगभग है, है ना। तो ये कोयले का भंडारण हमारे यहाँ सर्वाधिक है, इसका आंसर होगा कोयला। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की ओर, क्वेश्चन नंबर चार की ओर। छत्तीसगढ़ में कोयले का सर्वाधिक भंडार वर्तमान में किस जिले में है? ए कोयला, B Raigarh, C Korea, D Surajpur Surguja और ई सूरजपुर। कौन से जिले में सर्वाधिक भंडार है? कोयले का सर्वाधिक भंडारण किस जिले में है वर्तमान में? वर्तमान पूछ रहा है ना, तो वर्तमान में कौन से जिले में है भाई ये? बहुत ही बढ़िया आंसर है ये, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, इसका आंसर भी बहुत बढ़िया है।
जी हाँ, अधिकतर लोग इसमें कोरबा बोल रहे होंगे, लेकिन कोरबा नहीं, रायगढ़ आएगा। अभी नव-, नवीन जो कोयला क्षेत्र है वो मांड नदी घाटी क्षेत्र है और हसदो नदी घाटी क्षेत्र है। और मांड नदी जांजगीर चांपा और रायगढ़ के बीच से बहती है, है ना। ये जांजगीर चांपा और रायगढ़ के बीच से बहती है मांड नदी। तो मांड नदी घाटी जो क्षेत्र है वो नवीन कोयला क्षेत्र में आता है, ठीक है, हसदो और मांड। इस प्रकार चौथे क्वेश्चन का आंसर रायगढ़ होगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच की ओर। छत्तीसगढ़ में प्राप्त कोयला मुख्य, मुख्यतः किस प्रकार का है? तो छत्तीसगढ़ में जो कोयला प्राप्त होता है वो मुख्यतः किस प्रकार का है? ए एंथ्रासाइट, वो थ्रा है ना, एंधे लिखा गया है, एंथ्रा है, anthracite, C, B peat, C lignite ऊपर नीचे हो गया है, और डी बिटुमिनस, ठीक है। तो किस प्रकार का कोयला मुख्यतः छत्तीसगढ़ में पाया जाता है? ठीक है, एंथ्रासाइट है वो, थ्रा है ना, ध्यान देंगे इसको, ये एंथ्रासाइट है, ठीक है। तो क्या आएगा इसका आंसर? इसका आंसर आएगा डी। बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं, वीडियो में अंत तक बने रहे, पंद्रह ही क्वेश्चन है। इसका आंसर होगा बी, डी बिटुमिनस। लगभग भारत में ना, छत्तीसगढ़ ही नहीं सही, पूरा भारत में अंठानवे परसेंट जो लगभग कोयला है सभी बिटुमिनस किस्म का होता है। क्या होता है? बिटुमिनस सेकंड क्वालिटी का होता है। एक प-, एक परसेंट कुछ कोयला है जो कारगिल क्षेत्र में पाया जाता है, जिसे भूरा कोल बोलते हैं, जो जलने के बाद अवशेष नहीं छोड़ता, वो कारगिल क्षेत्र जम्मू कश्मीर में होता है, वो एंथ्रासाइट है जिसमें नब्बे परसेंट तक कार्बन होता है और अवशेष नहीं छोड़ता, ठीक है। ये बात आपको बता देता हूँ। क्वेश्चन नंबर छह की ओर आगे बढ़ते हैं। देश के कुल कोयले भंडार का खालिस्तान से अधिक कोयला भंडारण छत्तीसगढ़ में पाया जाता है। कितना कोयला भंडारण छत्तीसगढ़ में है? ए सोलह दशमलव तीन छह प्रतिशत, बी बीस परसेंट, सी चौबीस परसेंट, डी बाईस परसेंट। चूंकि अप्रॉक्सीमेट आंसर लेना है आपको। cgvyapam A S O, ठीक है, 2010 के पेपर पे आया हुआ क्वेश्चन है ये। अप्रॉक्सीमेट आंसर आप बताएंगे। पहले तो इसके लिए आपको आंकड़े पता होना चाहिए और आंकड़े के लिए आपको वीडियो नंबर चार देखना पड़ेगा। पार्ट चार आर्थिक सर्वेक्षण का प्लेलिस्ट में जाएं, आर्थिक सर्वेक्षण खोलें और पार्ट चार देखें। तो इसका आंसर आएगा बी बीस परसेंट। वैसे तो सत्रह दशमलव नौ एक परसेंट है, ठीक है, नौ एक परसेंट है किसका कोयले का भंडारण छत्तीसगढ़ में seventeen point nine one percent है, ठीक है, लेकिन लगभग में अगर आप आंसर लोगे तो बीस परसेंट लोगे, जो कि पुराना आंसर लिया गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सात की ओर। छत्तीसगढ़ राज्य का सबसे बड़ा भूगर्भी एवं यांत्रिक कोयला खदान मुकुंद घाट है ना, जो निम्नलिखित में से स्थित है। तो मुकुंद घाट कोयला खदान कहाँ स्थित है? रायगढ़ में, कोरबा में, बिलासपुर में, कबीरधाम में, कोरबा में। कहाँ है भाई कोयला खदान मुकुंद घाट? जी हाँ, इसका आंसर होगा, ये C G P S C A R O का 2014 का क्वेश्चन है। इसका आंसर होगा डी, कोरबा में। मुकुंद घाट कोरबा में है कोयला खदान, सबसे बड़ी भूगर्भीय और यांत्रिक कोयला खदान है। क्वेश्चन नंबर आठ की ओर बढ़ते हैं। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। सूची एक में खनिज दिया है और सूची दो में भंडारण क्षेत्र दिया है, है ना। तो सूची एक में अ दिया है लौह अयस्क, ब बॉक्साइट, स हीरा, द टीन। सूची दो में एक पायली खंड, दो चार गांव, सी चित्तलनार, चार फुटका पहाड़। कोई भी एक पकड़ लोगे ना तो जोड़ी जमा लोगे। आ को आ के हिसाब से, अब सादा के हिसाब से दो दो चार एक तीन को आपको जमाना है। ए बी सी और डी आंसर दिए गए हैं। दो चार एक तीन, बी दो एक चार तीन, सी चार तीन एक दो, डी एक चार दो तीन। C G P S C engineering service 2015 के पेपर पे आया हुआ क्वेश्चन है। जी हाँ, इसका आंसर होगा, जल्दी से जमाएं, ए इसका आंसर होगा। ठीक है, लौह अयस्क आपका मिलेगा चार गांव क्षेत्र में। ठीक है, बॉक्साइट आपको मिलेगा फुटका पहाड़ क्षेत्र में, हीरा आपको मिलेगा आपको पायली खंड में, पायली खंड जो देवभोग वाला इलाका है। ठीक है, और टीन आपको मिलेगा चित्तलनार में। कहाँ मिलेगा? चित्तलनार जो सुकमा वाला इलाका है। ठीक है, तो इस प्रकार अ ब स द के हिसाब से दो चार एक तीन इसका सही आंसर होगा। इस प्रकार ए इसका सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर नौ की ओर। वर्ष 2019-20 में कोयला के कुल उत्पादन में छत्तीसगढ़ का हिस्सा कितना है? कितना परसेंट उत्पादित करता है 2019-20 आर्थिक सर्वेक्षण के आधार पर? कितना उत्पादन करते हैं हम लोग छत्तीसगढ़ में? ठीक है, कोयले के, देश के कोयले जितना उत्पादन होता है उसका कितना परसेंट छत्तीसगढ़ में उत्पादन होता है? जल्दी से बताएं। ए इक्कीस दशमलव एक एक परसेंट, बी बाईस दशमलव तीन तीन परसेंट, सी बीस दशमलव पाँच परसेंट, डी बीस दशमलव सात परसेंट और ई तेईस परसेंट। जी हाँ, इसका आंसर होगा बी बाईस दशमलव तीन तीन परसेंट। अभी बताया था कि हम लोग बाईस दशमलव तीन तीन परसेंट उत्पादन करते हैं और सत्रह दशमलव नौ एक परसेंट का भंडारण है। कोयले का भंडारण छत्तीसगढ़ में सत्रह दशमलव नौ एक परसेंट है पूरे देश के भंडारण का, और पूरे देश के उत्पादन का बाईस दशमलव तीन तीन परसेंट हम लोग उत्पादन करते हैं। याद रखिएगा, आंकड़ा हमेशा काम आएगा। क्वेश्चन नंबर दस, केवल पंद्रह ही क्वेश्चन, चार क्वेश्चन और बचे हैं, अंत तक वीडियो में बने रहें। छत्तीसगढ़ में देश के कोयले भंडारण का लगभग खालिस्तान प्रतिशत है, कितना परसेंट लगभग हमारे यहाँ है? ए पाँच परसेंट, बी दस परसेंट, सी सत्रह परसेंट, डी पच्चीस परसेंट, ई अट्ठाईस percent. C G P S C R D O दो हज़ार चौदह के पेपर पे आया हुआ क्वेश्चन है ये, जल्दी से आंसर देंगे, अभी बताया हूँ, अप्रोक्सीमेट आंसर लीजिए। जी हाँ, इसका आंसर होगा सी सत्रह परसेंट। चूंकि हमारे यहाँ सत्रह दशमलव नौ एक परसेंट भंडारण है, इसलिए कोयले के भंडारण में सत्रह परसेंट इसका आंसर लिया गया था। ठीक है, दसवें क्वेश्चन का आंसर सी होगा। ग्यारहवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। छत्तीसगढ़ की हसदो नदी घाटी किस लिए प्रसिद्ध है? लौह अयस्क के लिए, कोयले खानों के लिए, बॉक्साइट खानों के लिए, डोलोमाइट के लिए, सोने की खानों के लिए। C G P S C A R O A P O दो हज़ार चौदह के पेपर पे आया हुआ क्वेश्चन है ये, जल्दी से बताएंगे। कोयले की खानों के लिए इसका आंसर होगा, ग्यारहवां का आंसर होगा बी, कोयले की खानों के लिए हसदो नदी घाटी क्षेत्र प्रसिद्ध है। अभी नवीन जो कोयला क्षेत्र है वो हसदो नदी घाटी और मान नदी घाटी, ये जांजगीर चांपा और रायगढ़ के बीच में मान नदी घाटी क्षेत्र, और ये आपका बिलासपुर वाला क्षेत्र है, है ना। तो मुख्य रूप से बिलासपुर सरगुजा वाला क्षेत्र जिसमें हसदो नदी घाटी क्षेत्र है।
तो कोयले की खानों के लिए प्रसिद्ध है, नवीन कोयला क्षेत्र है। आगे बढ़ते हैं, छत्तीसगढ़ में दक्षिण को दक्षिण कोयला क्षेत्र का प्रधान कार्यालय कहाँ है? दक्षिण जो कोयला क्षेत्र है ना, उसका मुख्यालय कहाँ है बोल रहे हैं। दक्षिणी कोयला क्षेत्र का प्रधान कार्यालय कहाँ है? दक्षिण, इसका मतलब ये नहीं कि छत्तीसगढ़ के आप दक्षिण में चले जाओ, दक्षिणी कोयला, कोयला जहाँ मिलता है उसके दक्षिण में जाना है। तो उसका प्रधान कार्यालय A Khandwa, B Bastar, C Bilaspur, D Korba, E Kanker. CGPSC A R O A P O 2014 के पेपर पे आया हुआ क्वेश्चन है ये, जल्दी से इसका आंसर देंगे ए बी सी डी में, बारहवां का ए, बारहवां का बी, बारहवां का सी, जल्दी से answer comment live chat box में आकर आप दें। जी हाँ, इसका आंसर होगा बारहवां का सी, बिलासपुर जो है दक्षिण कोयला क्षेत्र का प्रधान कार्यालय है, है ना, बिलासपुर। तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? बिलासपुर में है। बारहवें क्वेश्चन का आंसर सी होगा। आगे बढ़ते हैं, हसदो रामपुर, ये देखो हसदो रामपुर कोयला क्षेत्र किस जिले में स्थित है? A Bilaspur Surguja, B Surguja Jashpur, E C Bilaspur Korba, D Korba Raigarh, E Jashpur Raigarh. CGPSC mining inspector 2014, एकदम करीब करीब आंसर है इसके, जल्दी से इसका आंसर आप देंगे ए बी सी डी ई। इसके बाद केवल दो ही क्वेश्चन और बचेंगे। जी हाँ, इसका आंसर होगा ए बिलासपुर और सरगुजा में। हसदो बिलासपुर क्षेत्र के अंतर्गत और रामपुर जो क्षेत्र है वो आपका सरगुजा क्षेत्र के अंतर्गत आता है, इसलिए बिलासपुर सरगुजा इसका आंसर लिया गया था। ठीक है, तेरहवें क्वेश्चन का आंसर होगा ए। चौदहवां और पंद्रहवां अंतिम दो क्वेश्चन। छत्तीसगढ़ राज्य में सबसे बड़ा भूमिगत एवं यांत्रिक कोयला खदान, ए सोनहत, सोनहत जो कोरिया में है, बी झगराखंड, सी झिलमिली ये भी कोरिया का क्षेत्र है, डी रायगढ़ और ई मुकुंद घाट। कौन सा सबसे बड़ा भूमिगत और यांत्रिक कोयला खान है? माइनिंग इंस्पेक्टर 2014। तो इसका आंसर आएगा एकदम सरल है, पहले पढ़ चुके हैं, आगे आ चुका है क्वेश्चन। चौदहवें का ई आंसर होगा मुकुंद घाट कोरबा। मुकुंद घाट जो कि कोरबा में है, कोरबा जिले में है, वो सबसे बड़ा भूमिगत और यांत्रिक कोयला खदान है, याद रखिएगा। बहुत बार पूछ चुका है अलग अलग तरीकों से, इसके पहले भी आ चुका है इसका जिक्र, उसको उल्टा करके दिया था। क्वेश्चन नंबर पंद्रहवा, अंतिम क्वेश्चन इस वीडियो का, देश के कोयले का लगभग कितना प्रतिशत भंडार छत्तीसगढ़ में है? कितना परसेंट भंडारण लगभग छत्तीसगढ़ में है भाई? अठारह, बी दस, सी बीस, डी पंद्रह, ई पच्चीस। सी जी पी एस सी प्री 2013 के पेपर पे आया हुआ क्वेश्चन है। जल्दी से कमेंट लाइव चैट बॉक्स में आकर कमेंट करें। अगर आप बाद में देख रहे हैं वीडियो को, लाइव लाइव खत्म होने के बाद देख रहे हैं, तो कमेंट बॉक्स में आकर जरूर हाथ आजमाएं। आप ट्राई करके देखें आपके आपसे कितना क्वेश्चन बढ़ रहा है, कितना आप पढ़े हैं अब तक। तो इसका आंसर होगा ए 18 परसेंट। चूंकि सत्रह दशमलव नौ एक परसेंट भंडारण यहाँ छत्तीसगढ़ में है, इसलिए इसका आंसर 18 परसेंट। देखो किसी में सत्रह लिया है, किसी में अठारह लिया है, किसी में बीस लिया है, इसका मतलब ये नहीं है कि गलत है। उसमें जो उपयुक्त सबसे करीब का आंकड़ा था, क्योंकि इसके पहले एक जगह बीस लिया है तो आप इसमें बीस लगा सकते थे, लेकिन उसमें अठारह और सत्रह ऑप्शन पे नहीं था, उसमें ऑप्शन पे केवल बीस था इसलिए बीस लिए थे, लेकिन यहाँ पर अट्ठारह भी ऑप्शन पे है, तो सत्रह दशमलव नौ एक के सबसे करीब क्या पड़ता है, अट्ठारह पड़ता है, इसलिए अट्ठारह लिया गया। कोई यहाँ पर विवाद का स्थिति है ही नहीं, आपको वहाँ पर अपना स्वयं का दिमाग लगाना, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस काम काम करना चाहिए आपका। ठीक है, चलिए आप ध्यान देते हैं।
एक और बात की और कि इसमें मैं कोयले के पंद्रह क्वेश्चन को कवर किया हूँ, आगे लोहा और अन्य खनिजों के जो क्वेश्चन रहेंगे। इसी प्रकार पाँच, चार, पाँच वीडियो में पूरे mcq जितने अब तक आए हुए हैं और जो जो नए नए क्वेश्चन हैं वो सब मैं इसमें इंक्लूड करूँगा। तो जितना भी mcq कराता हूँ उसमें बने रहें, ठीक है। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद। बाकी वीडियोज़ को भी आप देखें, mcq के mcq के प्लेलिस्ट में जाकर आपको बाकी के वीडियोज़ मिल जाएंगे। प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर आपको मिल जाएंगे, या तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पर प्लेलिस्ट का लिंक डला है mcq का, सभी mcq एक साथ मिल जाएंगे। जरूर देखें, पूरे पुराने क्वेश्चन पे हैं आए हुए, पुराने पेपर पे आए हुए क्वेश्चन हैं, तो आपको बिल्कुल भी इसमें ऐसा नहीं है कि कोई भी लेंथ क्वेश्चन है, आज पेपर पे आए हुए क्वेश्चन आपको अंत तक वीडियो देखना चाहिए। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।